नमस्कार, बिहार के सियासत में एक बार फिर से लगातार उठापटक की राजनीतिक तेज है, लेकिन इस दौरान जातीय जनगणना के मुद्दों पर भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू में छिड़े तकरार के बाद में लालू प्रसाद यादव के बिहार में एंट्री हुई और एंट्री के साथ साथ लालू प्रसाद यादव एक जून को होने वाले सर्वदलीय बैठक के अंदर शामिल हो सकते हैं। और इतना ही नहीं, आपको बता दें कि वो जातीय जनगणना को विशेष रूप से यह बता सकते हैं कि जातीय जनगणना की मांग क्यों हो रही है और इसका मुख्य कारण क्या है। इसके साथ ही भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू को वो आईना दिखा भी सकते हैं। लेकिन आपको बता दें कि आज के सियासत में नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव का नाम आपस में जुड़ता हुआ नजर आ रहा है। कई मायनों में भारतीय जनता पार्टी से नाराज बताए जाने वाली जेडीयू ने अपने आप को जी हाँ आरजेडी के काफ़ी करीब ले जाने के प्रयास भी किए, लेकिन अब राष्ट्रीय अध्यक्ष को बड़े और महत्वपूर्ण फैसले करना है कि नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव मिलेंगे या नहीं। आईटीटी न्यूज़ इस बात की पुष्टि नहीं करता कि आने वाले सूत्रों के हवाले से खबर जो है वो पूरी तरीक़ों से सत्यापित ही हो जाएगी। इसमें कोई दुरा नहीं कि कई बार ऐसी अटकलें देखी गई है, लेकिन इसके साथ साथ इन मायनों में दूरियां भी बढ़ गई है। इसके साथ ही आपको बता दें कि आरजेडी और जेडीयू के अंदर फ़िलहाल नज़दीकियां बढ़ी हुई हैं, लेकिन इस नज़दीकियों का मतलब ये नहीं कि बिहार के अंदर सत्ता का परिवर्तन ही निश्चित हो जाए। लोग दोस्तों आपको बता दें कि लगातार एक और बड़ी बात सामने आ रही है कि अब जी हाँ, बिहार के सिवान जिले से आने वाले शहाबुद्दीन की पत्नी हिना साहब को राज्यसभा में भेजने की तैयारियां भी शुरू कर दी गई है। लालू प्रसाद यादव ने उन्हें राज्यसभा के चुनाव में जीत हासिल कराने के लिए अपने जोड़ तोड़ और लगातार ताकतों का इस्तेमाल कर आगे बढ़ाने का पूरे प्रयास जो है वो करने लगे हैं। देखने वाली बात ये होगी कि राज्यसभा कैसे शहाबुद्दीन की पत्नी हिना साहब को भेजा जाता है। तो राजद की तरफ से कुछ महत्वपूर्ण और बड़ी समाचार निकलकर जो सामने आई, हमने उसे बताया। आज के लिए इतना ही। आईटीटी न्यूज़ के लिए दीपक कुमार सिंह की रिपोर्ट। बने रहे आप हमारे साथ। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।